जब अमरित पाल जीत चुके हैं और काफी अच्छे मार्जिन से जीते हैं जनता जनारदर ने उन्हें विज़ई बनाया हैं ऐसे में कानून क्या कहता है कब तक वो सलाकों के पीछे रहेंगे उनके उपर एनसे भी लगा हुआ है किस तरीके से आप देखते हैं देखिए इसम जो सरकार बनती है वो सरकार भी जनता के मेंडेट से बनती है सो जब अब मेंडेट आ गया पाई अमरत पाल सिंग की हमयत में तो कोई सरकार यह हमत नहीं कर सकती कि उनको एनसे में डेटेंड करती रहेगी उसी तरह जो डेटेंशन है वो चलती रहेगी तो यह तो रिवोट करने पड़े जी हर हालत में रिवोट करने पड़े जी कनून कुछ कहता हो ना कहता हो प्रमाजर जनता का मेंडेट है जो है ये सबसे बड़ी बात है इक डेमोट्रेसी में यही बात सुप्रीम कोट ने कहिए है कि डेमोट्रेसी में लोगों का मेंडेट सबसे बड़ा होता है सो जब mandate जो है वो complete mandate आगया जमानतें जर्त हो गई सभी जो जो उनके जो वरूदी थे जो उनके राइबल्ज थे तो ऐसी सूरते हाल में उनको रहा करना लाजमी है और हर हालत में वो जो detention रिवोट होके वो रिलीज होंगे. मैं जनता जरना चाहती है कि जिनों ने उन्हें वोड दिया और वो ही जनता जरना चाहती है कि क्या अमरितपाल अब सलाकों के बाहर आपाएंगे और कब तक आपाएंगे इसमें कितने दावपेच हैं जो रुकावटे पैदा करती हैं उनको बाहर आने से रोकती हैं. मैं समझता हूँ कि कोई दाव पेच नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, ये पगमंत मान की जो सरकार थी, इसलिए बरी तरह से पराज़त हुई है, पंजाब में कि उन्होंने पाई अमरत पाल सिंग को नजाय जर्फदार कर लिया, और जनता ने उस जर्फदारी के छलाब फ बो दरार पड़ती है, इन फेक्ट ये बिल्कल चूटी बात थी, पाई अमरत पाल सिंग ने किसी तर्म के छलाब कोई बात नहीं कहीं, ना कोई ऐसी बात है जिससे इन में आपसमें कोई दरार पड़ती हो, तो ऐसी सूरते हाल में, जिसमें इनको जर्सदार किया गया, छलाब भी मेंडेट आया है, तो ऐसी सूरत में पड़वांत मान की सरकार के पास कोई ऐसी बज़ा नहीं है, कि वो डिटेंशन को रिवोट ना करें, दूसरी बात, कि डिबरू डड़ में पाई अमरत पाल सिंग को इसलिए पेजा गया था, चूंकि जो ये पाजबाची सर सरकार है, सेंटर में, वो सरकार इसके साथ मिली हुई थी, आम पार्टी के साथ, आम पार्टी उनके साथ मिली थी, ये उनके साथ मिले थे, क्योंकि असाम में जो है, वो बीजेपी डॉर्मेंट है, तो उसने कंसेंट किया कि हमारी जेल में पेज दो, तो जो पाजबा है, वो भी सता में फिर आ गई है बाफस तो ऐसी सूर्थ हाल में ये देखा जाएगा कि कौन सी पार्टी जो है पहले एक्ट करती है ये आम पार्टी करती है यह पाजवा सरकार करती है तो ये तो दोहों में रेस होगी कि ये करते हैं कि वो करते हैं जो पार्टी पहले एक्ट करे के लिए क्योंकि यदि पाजवा रिबोट सीधे तोर पर नहीं कर सकती मज़र बो कह सकती है कि हम डिवरूडड जेल में नहीं रखेंगे तो टूई भी जो स्टेट है उसकी हकूमत इनको डिवरूडड जेल में रखने के लिए त्यार नहीं होगी तो पंजाब में बावसला तो तब्दील करके जो है डिटेंशन उस तो नरंतर जारी रख सकी सो ऐसी सूर्थे हाल में जो है यह तो पहल है किसने करनी है मेरे ख्याल से आप जी जो सरकार है पनमान सरकार है वो यह कोशिश करेगी कि हम पाचपा से नंबर ले जाएं और इनकी जो डिटेंशन है उसको पहले ही रबोट कर दे मेरा ख्याल है कि असलों की बात है डिटेंशे रबोट होने के नजदीत है मक्ठ जो ओनके न Stage लगा हुआ उसका क्या होगा तो वो तो सिर्फ परवानतमान सरकार के प्रिवु में है उस चेदिकारशेत्र में त één क्मेंट में नसे तोबूट है वो तो जो डेप्रेटी कमिशनर अमरत सर है उसकी सट्सेक्शन पर जो था ये नैशनल सेक्ट्री इस लगा था जोड़ि कमिशनर अमरत सर कार गो से सोल battling तो बजू देने की अबश्कता नहीं होती के कोई उसमें ये भी लिखा जाए ये भी लिखा जाए ये तो एक लाइन में उस तो चीफ मिनिस्टर जो एपरूब कर देगा और जो डेटेंशन है रोट हो जाए आप डिबुड़ुड़ जा रहे हैं कल और क्या मैं कल डिबुड पाल सिंग ठालसा के साथ वो पहले से ही निश्च्च थी तो पिछली दफ़ा मैं उनको अठारा मैई को मिला था अठारा मैई को हमारी जो मुलकात थी वो पांक चीफिट्स हो गई थी और उसके बाद मैंने प्रमिशन ले ली थी तो उसी सलसले में आज मैं दिली में इस वाइट है डिश्च थी तो मिल चुकी होगी अमरितपाल जी को क्या रियक्शन और निए रियक्शन तो नहीं मालम है क्योंकि एभी टेली फोन सर्वस जो है बो रिस्टोर नहीं की गई है शायद तो हो जाए यहाँ परसों को हो जाए तो कि ऐलेक्शन कर्मिशन जो था आसामता उसने यह बंद कर दी तिल एलेक्षन रिजर्ट्स तो एलेक्षन रिजर्ट्स सारे देश में हो गए हैं तो शायद कल तो रिष्टौर हो जाये पर उनको मालव है मालम इसलिए है कि टेलिवीजिन की सहूलत मिली हुई है और टेलिवीजिन में ये खबर तो आती हो आती है तो हम ये प्रियूम्ट आर सकते हैं कि उनको इसके बारे में नौलग है और इसके बारे में मालम है. तो हम अपनी जनता जनारदन को ये बता दे आपके माधियम से, अपने के माधियम से, अपने चैनल के माधियम से कि अमरितपाल जल्दी सलाकों से बाहर आ सकते हैं. उन्हें वोड दिया और वोही जनता जहना चाहती है कि क्या अमरितपाल अब सलाकों के बाहर आपाएंगे औ कि पग्वंत मान की जो सरकार थी इसी लिए बुरी तरह से प्राज़त हुई है पंजाब में कि उन्हों ने पाई अमरत पाल सिंग को नजाय जर्फदार कर लिया और जनता ने उस जर्फदारी के छलाब फत्वा दे दिया तूंकि पग्वंत मान सरकार ने जे बहाना लगाया था जे प्रिटेक्स किया था कि इनके जो पाशन हैं उससे हिंदू सिखों के बीच में जो है वो दरार पड़ती है इन फेक्ट ये बिलकल चूटी बात थी पाई अमरत पाल सिंग ने किसी तर्म के छलाब कोई बात नहीं कही ना कोई ऐसी बात है जिससे इन में आपस में को जोई दरार पड़ती हो तो ऐसी सूर्थे हाल में जिसमें इंक तो द्रसदार किया गया अब तो बजा नहीं रहती कि मेंडेट के बाद ही ये मनडेट पायामत पाल सिंग्ग की हमाया है तो इसके साथ सारे पंजाब में पढवांत मान की सरकार के खलाबभी मेंडेट आया ह तो ऐसी सूर्थ में पगवानत मानची सरकार के पास कोई ऐसी बज़ा नहीं है कि वो डिटेंशन को रिवोट ना करें दूसरी बात कि डिबरू डड़ में पाई अमरत पालसंग को इसलिए पेजा गया था चूंकि जो ये पाजबाची सरकार है सेंटर में वो सरकार इसके थी आम पार्टी के साथ आम पार्टी उनके साथ मिली थी ये उनके साथ मिले थे क्यूंकि असाम में जो है वो बीजे पी डॉर्मेंट है तो उसने चंसेंट किया कि हमारी जेल में पेज दो तो जो पाजबा है वो भी लाजबाच सता में फिर आ गई है बापस तो ऐसी सूर में रेस होगी के ये करते हैं के वो करते है जो पार्टी पहले आक्ट करे गी इस डिटेंशन तो रिबोट करने के लिए कुँछे कि इसी पाजबा रिबोट सीधे तोर पर नहीं कर सकती मदर बो कह सकती है कि हम डिवरूदड जेल में नहीं रखेंगे तो कुई भी जो नहीं है जो पंजाब की किसी भी जेल में पाई अमरत पाल सिंग को तब्दील करके जो है डेटेंशन उस तो नरंतर जारी रख सके तो ऐसी सूरते हाल में जो है ये तो पहल है कि किसने करनी है मेरे ख्याल से आप जो सरकार है पुझाम अन्तमान सरकार है वो ये कोशिश करेग कि कि हम पाचपा से नंबर ले जाएं और इनकी जो डेटेंशन है उस तो पहले ही रवोट कर दे मेरा ख्याल है कि कुस दिनों की बात है डेटेंशन रवोट होने के नजदीत है नगर जो कि उपता से लगा हुआ है उसका क्या होगा और leaders को विख न, बो तो सिर्फ पडवानतमान सरकार के प्रव्यू में है उस आदिकारशेत्र में है कि पडवानतमान एक मेंट में नात्यृत कर सकती है वो तो जो डिप्टी कमिशनर अमरएसर है उसकी सट्सक्पाइशन पर जो था निशन सेटोरीटी अक्टर लगा था जो डिप्ट ď कमिशनर अमरएसर है वो जो है पर वंत मान सरकार के मतहत है तो वो टेह देंगे तो लिखतर देगा या मैं सट्सपाई हूँ अब ये नरंतर जारी नहीं रहना चाहिए इस तो रोबोत किया जाए जो तो एक लाइन लिखनी है उसमें तो बजू हात देने की अवश्कता नहीं होती कि कोई उसमें ये भी लिखा जाए ये भी लिखा जा जाएगा और जो डिटेंशन है रोबोट हो जाएए आप डिब्रूगर जा रहे हैं कन और क्या मैं कल तो डिब्रूगर जा रहा हूं मेरी जो मीटिंग है पाई अमरतपाल सिंग ठालसा के साथ वो पहले से ही निश्चत थी तो पिछली दफ़ा मैं उनको अठारा मई को मिल अठारा मैं को ही हमारी जो मुलकात थी वो पांच की फिट्स हो गई थी और उसके बाद मैंने प्रमिशन ले ली थी तो उसी सलसले में आज मैं दिली में रुटा हूं कल तो छे बाद कर तीस मेंट पर मेरी फलाइट है तो मिल चुकी होगी अमरितपाल जी को क्या रियक्श का तो नहीं मालम है क्योंकि अभी टेलीफोन सर्वस जो है वो रिस्टोर नहीं की गई है शायद कल को हो जाए यहां परसों को हो जाए क्योंकि एलेक्शन कमिशन जो था साम का उसने ये बंद कर दी थी टेलेक्शन रिजर्ट्स तो एलेक्शन रिजर्ट्स सारे देश में ह बिली हुई है और वी आती है तो हम ये प्रिजूम कर सकते हैं कि इसके बारे में नॉल ए और रहा है और इसके बारे में मालम है उन Partners को यह बता दे आपके माद्यम से छल्दह बहुत amigo आगे और एट एट दिन इसमें मैंने रखता है एट एट रोज इसमें मैंने रखता है और बहुत जल्दी ही पाई अमरत पालसिझ्झ, शीधर ही अमरत पालसिझ पंजाब की जनता में संड़त में होगा एक आखी शब्द आतर जाहना चाहूंगा सवाल है मेरा क्या कहेंगे लोगत नंतर की इस पर्व को लेकर, जो कि आज गोशना का दिन है, परणाम का दिन है, और लोगत नंतर की जीत हुई है, मानते हैं। से दिया है यह नहीं है कि कोई कॉंटेस्ट था उसमें कोई कॉंटेस्ट नहीं था सभी अमीदवारों की जो सेकुरिटी है जो जमानत है वो जबत हो गई है और बुरी तरह से वो पराज़त हुए हैं तो जनता ने एक बड़ा फत्वा दे कर उनकी जर्फदारी को नजाज ठ काईदा कि इसने जो तनून के मताबद सही ताम किया है